Friends, आप सभी का बहुत बहुत welcome है मेरे यूट्यूब चैनल sabkesab पर। आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। वो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जब आप फ़ोटोशॉप पे कोई भी डिज़ाइनिंग या कुछ भी काम कर रहे हैं और आप किसी प्रॉब्लम में फंसे हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि उसे कैसे ठीक किया जाए, बार-बार कोशिश करते हैं, आप मुझे कमेंट्स में भी बताते हैं, बहुत बार आप मुझे कॉल करते हैं, लेकिन वो ठीक नहीं हो पाता है। तो उन सभी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कैसे करेंगे उसके लिए एक website है जिसके बारे में अभी बताऊंगा, वो आप नोट डाउन कर लेंगे और उसके बाद आपका कोई भी प्रॉब्लम होगा उस website के थ्रू से हम लोग सॉर्ट आउट कर लेंगे। अब देखिए, सपोज़ आपने इस इमेज का सिलेक्शन करना शुरू किया पेन टूल से, आपने यहाँ से पेन टूल सेलेक्ट किया और इसका सिलेक्शन आप कर रहे हैं। सपोज़ मैं यहाँ से सिलेक्शन कर रहा हूँ, तो जैसे ही मैं सिलेक्शन कर रहा हूँ तो यहाँ पर ये कलर फिल हो रहा है और एक न्यू लेयर भी बन गया है। ये मैं पेन टूल का एक एग्जांपल बता रहा हूँ, कोई ज़रूरी नहीं कि पेन टूल के साथ ही वो प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम आपको कहीं पर भी हो सकती है। कोई डिज़ाइनिंग में प्रॉब्लम हो रही है, किसी फ़िल्टर में प्रॉब्लम हो रही है, तो जहाँ प्रॉब्लम हो रही है आप वहीं पर रुक जाएं और अपने स्क्रीन का पूरा स्क्रीनशॉट ले लें और उसको एज ए JPEG save कर लें। जैसे मेरा ये प्रॉब्लम हो रहा है तो मैं इसका एक स्क्रीनशॉट लूँगा। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना नहीं आता है तो ये बहुत ही सिंपल है। आपके कीबोर्ड में एक की होगी जिसका नाम है इंसर्ट और उसी के अंदर प्रिंट स्क्रीन का ऑप्शन होगा। कभी-कभी इंसर्ट और प्रिंट स्क्रीन दोनों अलग-अलग की में भी होती है, तो आप प्रिंट स्क्रीन को प्रेस करके एक स्क्रीनशॉट ले लें। जैसे मैं इस पूरे स्क्रीन का एक स्क्रीनशॉट अभी ले रहा हूँ, मैंने ये स्क्रीनशॉट ले लिया। अब स्क्रीनशॉट लेने के बाद कंट्रोल एन से न्यू file ओपन करेंगे। ऐसे जब भी आप न्यू file पे क्लिक करेंगे तो जो आपने प्रिंट स्क्रीन लिया है उसी की साइज़ यहाँ पर दिखाई देगी और आप ओके कर दीजिएगा और जो आपने प्रिंट स्क्रीन लिया है उसको यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट करने का तरीका है कंट्रोल प्लस we. तो मैं पेस्ट करता हूँ कंट्रोल we से। यस, अब हमारे स्क्रीन में जो भी चीज़ें थी वो यहाँ पर आ गई है। इसे हम लोग सेव कर लेंगे एज ए JPEG। यहाँ से चेंज कर लीजिए JPEG और डेस्कटॉप पर सेव कर लें और इस इमेज को उस website के थ्रू से मुझे share कर देंगे। अब चलते हैं हम लोग गूगल पर और कैसे share करेंगे वो मैं बताता हूँ।
यहाँ पर आइएगा और यहाँ से website का यूआरएल है P R N T dot S C, ये है यूआरएल उस website की। आप इसको एंटर प्रेस करिए। इस website के होम पेज पर सबसे टॉप में आपको यहाँ पर मिलेगा ब्राउज इमेज, या ड्रैग करके उस इमेज को लाकर यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। और जब आप उस इमेज को पेस्ट करेंगे तो उस इमेज की एक लिंक क्रिएट हो जाएगी और उस लिंक को मुझे मेल कर दीजिएगा। मेरे सभी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में मेरा मेल आईडी मेंशन होता है, आप वहां से मेरा मेल आईडी लीजिए और इस लिंक को मुझे शेयर कर दीजिएगा। आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं ज़रूर बता दिया करूंगा। तो यहाँ से मैं ब्राउज़ करता हूँ उस document को। यहाँ से मैंने स्क्रीनशॉट ये लिया था, इसको मैं ओपन करता हूँ। देखिए इसका लिंक कैसे जनरेट होता है। ये देखिए सक्सेस हो गया है, ये लिंक आपको मिल गया है। इसको ओपन करके यहीं पर हम लोग चेक कर लेते हैं कि वो इमेज इस लिंक में है या नहीं। तो मैं क्लिक करता हूं यहाँ पर और देखिए अब आप देख सकते हैं कि जिस स्क्रीन को आपने स्क्रीनशॉट लिया था वो सेम स्क्रीन यहाँ पर अवेलेबल है। अब मैं आपके प्रॉब्लम को डायरेक्टली यहाँ पर देख पाऊंगा कि कहाँ पे आप गलती कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं देखूंगा कि ये शेप सिलेक्टेड है। मैं बता दूंगा कि यहाँ से शेप नहीं पाथ का सिलेक्शन होना चाहिए। तो आप जाएंगे और यहाँ पर पाथ सिलेक्ट कर लेंगे तो आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। तो अब इसे शेयर कैसे करेंगे आप? इस लिंक को राइट क्लिक करके कॉपी लिंक एड्रेस आप कर लेंगे और अपने जीमेल से मुझे मेल कर दीजिएगा। इस लिंक को ओपन करूंगा और आपके स्क्रीनशॉट को मैं देख लूंगा। तो काफ़ी काम की चीज़ है ये, इसे आप नोट डाउन कर लें और हर दिन की प्रैक्टिस में इसे ज़रूर रखें। जब आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आए तो आप ज़रूर शेयर कर लिया करिए। आप लोगों से मैंने पहले भी कहा है कि इस चैनल पर मैं जो भी कर रहा हूं आप सभी के हेल्प के लिए कर रहा हूं। तो अल्टीमेटली अगर आपको फ़ायदा नहीं होगा तो आप इस चैनल पर क्यों वीडियोस देखेंगे? अगर आपके प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मैं नहीं करूंगा तो शायद आप मेरे साथ ज़्यादा दिन नहीं रुकेंगे। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर हूँ आप सभी के साथ। आप लोग मेहनत करें और प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करें, जितना मैक्सिमम प्रैक्टिस कर सकते हैं। और फ्रेंड्स ये जो आप डिज़ाइनिंग कर रहे हैं या फ़ोटोशॉप पे जो काम कर रहे हैं, इसके अलावा भी ग्राफिक वेब डिज़ाइनिंग में जॉब नहीं मिल रही है, कैसे हम अपना पोर्टफोलियो बनाएं, कैसे अपने स्किल को और अच्छा डेवलप करें, इन चीज़ों से रिलेटेड भी अगर कुछ डाउट्स है, कहीं कुछ कन्फ्यूज़न है, तो आप डायरेक्टली मुझसे कॉल करके बात कर लीजिए। मैं अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। सभी वीडियोज़ के डिस्क्रिप्शन में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी ज़रूर होते हैं। और यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि आप मेरे sabkesab चैनल पे यहाँ पर फेसबुक का लिंक दिया हुआ है और ट्विटर का लिंक दिया हुआ है। एटलीस्ट आप इन दोनों पर आ जाएं और यहाँ से भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा डिस्कशन कर सकते हैं, क्योंकि कमेंट्स में बहुत ज़्यादा जब नहीं कर पाते हैं तो आप मेरे फेसबुक पेज पर आ जाएं और वहाँ पर मुझसे डिस्कस करें किसी भी टॉपिक को लेकर। तो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आप कितना ज़्यादा मुझसे जुड़ना चाहते हैं। जितना आप जुड़ेंगे मैं उससे ज़्यादा कोशिश करूँगा कि आप लोगों की हेल्प करूँ।
एक पॉइंट यहाँ पर और बताना चाहूँगा, आप सभी के लिए हमने इंस्टीट्यूट यहाँ दिल्ली में ओपन किया है। अगर आप डायरेक्टली मुझसे सीखना चाहते हैं तो आप ज़रूर आइए, आप सभी का मोस्ट welcome है। और अगर आप नहीं आ सकते हैं तो मेरे प्रीमियम क्लासेस के साथ भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई चीज़ को लेकर आऊँगा। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.